आपने नियूस पेपर्स या नियूस चैनल्स में अक्सर देखा होगा कि जब ये पुलिस किसी क्राइम के आरोपियों को पकरती है और फिर जब उनको मीडिया के सामने पेश करती है तो उन आरोपियों का मुँ हमेशा धका हुआ रहता है जबकि यार इन क्रिमनल्स का चेहरा तो सारी जनता को देखाना चाहिए जिससे के फ्यूचर में जनता इन लोगों से साफधान रह सके तो आप सवाल आता है कि फिर पुलिस आखिर ऐसा करती क्यों है लेकि हमेशा के तरही कुछ गजब की जानकारी ही देंगे आपको इसी लिए वीडियो को लाइक और शियर कर दीजेगा अरे शिच्चा वाया कई वारना पुलिस पर बहुत जादा प्रेशर होता है किसे केस को जल्ली से सॉल्व करने का और जब वो क्रिमनल्स को नहीं पकर पाते हैं तो ठाने में पहले से बंद किसी बंदे को ढ़ालाते हैं और ऐसे मूँ ढखकर मीडिया के सामने पेश कर देते हैं और सब को बता देते हैं कि हमने क्रिमनल्स को पकड़ लिया है जिससे के पुलिस की बदनामी न हो और उनकी इमज बढ़िया बनी रहे अरे धनिया ऐसा नहीं है यार एक्शुली में कोर्ट के हिसाफ से जब तक प्रूव नहीं हो जाता है तो उह आपको गिल्टी नहीं मानती है अम्मान ने पुलिस ने किसी को पकरता ही उसका चेहरा सबको दिखा दिया और कोर्ट ने उसको बाइजद बरी कर दिया तो तब तक उसकी तो बहुत बदनामी हो चुकी होगी न भाई इसलिए पुलिस आरोपियों का चेहरा हमेशा धक कर रखती है